नमस्कार, आप देख रहे हैं Himanshi News, मेरा नाम है मिथुन कुमार शर्मा। लोकसभा चुनाव सभी संसदीय नेताओं के सर के ऊपर से मंडरा रहा है। सभी आम जनता ये सोच रहे हैं कि अब की बार अगर हम अपने क्षेत्र से सांसद चुने तो किसको चुने। लेकिन हम बात करेंगे वही मुजफ्फरपुर जिला का, जो मुजफ्फरपुर जिला के बारे में हम हमेशा आप लोगों के बीच किसी न किसी खबरों से रूबरू कराते रहते हैं। लेकिन इस बार अजय निषाद जी को छोड़ के राजभूषण चौधरी निषाद जी को भाजपा ने टिकट दिया है, यानी कि भाजपा लोकसभा चुनाव मुजफ्फरपुर से राजभूषण चौधरी जी लड़ेंगे। लेकिन आइए राजभूषण चौधरी और अजय निषाद के बीच का संबंधों का हम आप लोगों को बता दें कि 2019 लोकसभा चुनाव में राजभूषण चौधरी यानी कि निषाद और अजय निषाद दोनों आदमी एक ही संसदीय क्षेत्र यानी एक ही जिला मुजफ्फरपुर से चुनाव लड़े थे। लेकिन अजय निषाद जी थे भाजपा से लड़े थे और उसके बाद राजभूषण चौधरी जी जो थे वो वीआईपी पार्टी से लड़े थे, जो वीआईपी पार्टी का गठन मुकेश सहनी जी किए हैं और वह पार्टी का गठन 4 नवंबर 2018 यानी कि एक साल पूर्व वह पार्टी को गठन किया गया था और उसके बाद वीआईपी पार्टी से राजभूषण चौधरी जी मुजफ्फरपुर से संसदीय क्षेत्र से लड़े थे और उनका कितना वोट आया और कितना नहीं आया, कितना से हारे, कितना से जीते, अजय निषाद जी कितना से बाजी मार लिए थे, सारा बिंदु पर इसमें बात करेंगे। तो हम आपको बता दें कि अजय निषाद जी जब 2019 लोकसभा चुनाव से मुजफ्फरपुर से सांसद चुने गए थे उस समय उनका वोट टोटल जो आया था छः लाख छियासठ हजार आठ सौ अठहत्तर वोट आया था। तो ठीक उसी समय जो उनका विरोधी पार्टी से यानी वीआईपी पार्टी से राजभूषण चौधरी जी लड़े थे तो उनका दो लाख छप्पन हजार आठ सौ नब्बे वोट आया था, यानी कि अजय निषाद जी चार लाख नौ हजार नौ सौ अट्ठासी वोट से जीत हासिल कर लिए थे। यानी कि समझ जाइए कि इसे कितना दूर का फासला है। तो कुछ लोग अभी समझ रहे हैं कि उस समय लोग भाजपा के नाम पर अजय निषाद जी को वोट दे दिए, तो कुछ लोग कह रहे हैं उनके छवि के नाम पर उनको वोट दे दिए। लेकिन इनको भी कहा जा रहा है कि जो पार्टी का एक साल ही गठन हुआ हुआ होगा, अगर इतना जल्द ही एक साल के अंदर ही इतना अच्छा पहचान बना के अगर दो लाख से ज़्यादा वोट अगर ले आए तो इनका भी छवि भी ठीक ठाक होगा। लेकिन इस समय यानी कि 2024 लोकसभा चुनाव में ठीक उसका विपरीत जा रहा है। राजभूषण चौधरी निषाद जी जो थे वो भाजपा ज्वाइन कर लिए और भाजपा के साथ रहकर काम करना स्टार्ट किए। सुनने में आ रहा है कि जहां जहां निषाद जी यानी कि अजय निषाद जी अपना ए, रैली करने जाते थे, अपना संबो संबोधन करने जाते थे, वहां पे साथ में राजभूषण निषाद जी को भी साथ ले जाते थे। उसके बाद वो साथ भी जाते थे, वो अपना चुनाव प्रचार भी करते थे कि इस बार हो सकता है कि हम भी ए, मुजफ्फरपुर संसदीय क्षेत्र से चुनाव लड़ेंगे। लेकिन इस बार ठीक उसी प्रकार हुआ, भाजपा ने राजभूषण चौधरी जी को टिकट भी दे दिया और उसी समय मतलब अजय निषाद जी और ये टिकट नहीं ले पाया और अजय निषाद जी अब कहा जाता है कि बेरोजगार हो गए, वह बेरोजगारी में चले गए। लेकिन सूत्रों से जानकारी ये भी मिल रही है कि अजय निषाद जी पूरा खौफनाक हो चुके हैं, यानी कि उनका मंशा धीरे धीरे उनका कार्यकर्ता ने बताया कि अगर भाजपा इतना बड़ा मतलब साजिश रचा है तो ये कांग्रेस से लड़ लड़ेंगे या या लालू यादव के परिवार के टीम से लड़ेंगे, ऐसा सूत्रों से जानकारी मिल रही है। लेकिन अभी तक के हम आपको सूचना बता दें कि अजय निषाद जी को मुजफ्फरपुर से टिकट हटा दिया गया है। उसी पार्टी से यानी कि भाजपा से ही राजभूषण निषाद जी को टिकट मिला है। अब अपना गांव मोहल्ला में घूम के प्रचार भी करने लगे हैं लोग। कई दिग्गज नेता और जिला स्तरीय लोग, जिला स्तरीय पार्टी के लोग हो या उस पार्टी को मानने वाले लोग हो, सभी कार्यकर्ता राजभूषण चौधरी यानी कि निषाद जी के साथ वो घूमने लगे हैं, फील्ड में अपना भ्रमण करने लगे हैं, वोट मांगने अपना स्टार्ट कर दिए हैं। तो ठीक उसी प्रकार अजय निषाद जी अपना घर से बाहर नहीं निकल रहे हैं और इनको सपोर्ट नहीं कर रहे हैं, ऐसी बात सुनने को आ रहा है। हालांकि इसका पुष्टि himanshinews नहीं करता है। कुछ जानकारी हम आपको इसमें और बता देना चाहते हैं कि अजय निषाद जी जब भाजपा से 2019 लोकसभा चुनाव से लड़े थे, उसी समय भी वीआईपी पार्टी से राजभूषण निषाद जी भी लड़े थे। तो वो पार्टी का यानी वीआईपी पार्टी का तो गठन 4 नवंबर 2018 ईस्वी के हुआ था और उसके बाद उस समय 2019 लोकसभा चुनाव में ये मुकेश सहनी जो थे वो 3 लोकसभा सीट पर अपना कैंडिडेट उतारे थे, जो मधुबनी है, खगड़िया है और तीसरा मुजफ्फरपुर है। लेकिन मुजफ्फरपुर, खगड़िया और मधुबनी यानी तीनों जगह पर उनका जीत हासिल नहीं हुआ, तीनों जगह के कैंडिडेट उनका हार गए थे। अब इस बार क्या होता है आप लोग खुद बताइए, आप लोग खुद डिसाइड कीजिए कि इस बार मुजफ्फरपुर से जिन लोगों को, मुजफ्फरपुर से राजभूषण चौधरी जी का जो टिकट मिला है, आप लोग का क्या प्रतिक्रिया है, आप लोग किसके इधर घूमिएगा, किसको वोट दीजिएगा। हालांकि आप लोग जिस प्रकार कमेंट करके बताइएगा तो हम, मेरा भी अनुमान लगेगा कि अगला वीडियो आप लोग के हित में हो या जो भी जानकारी आप हमको बताना चाह रहे हैं कमेंट के जरिए जरूर बताइएगा। आप देख रहे थे himanshinews, मेरा नाम है मिथुन कुमार शर्मा। यह चैनल को आप फॉलो कर लीजिए, यूट्यूब पर सब्सक्राइब कर लीजिए, ताकि चुनाव से रिलेटेड सारा मुद्दा और मुजफ्फरपुर के खास तौर पर हम आप लोगों के बीच बहुत ही आसानी रूप से पहुंचाने में सहयोग करें। धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत, जय बिहार।